नमस्कार दोस्तों, मैं गंगा प्रकाश वैश्विक your selection sure YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के इस अंक में हम जानेंगे सहायक अध्यापक LT हेतु अभी हाल ही में उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा जो विज्ञप्ति प्रकाशित की गई है नवीन भर्ती के लिए, उससे संबंधित syllabus को अपनी वेबसाइट पर आज अपलोड किया गया है आयोग की ऑफिशियल साइट पर। तो इस अंक में हम विस्तार से जानेंगे कि कौन से विषय में किस पार्ट से कितने प्रश्न पूछे जाएँगे। इसमें मुख्य रूप से हम समझेंगे जैसे विषय कौन सा है, बीएड, LT, बीपीएड स्तरीय शैक्षिक अभिवृद्धि हेतु कितने अंक के प्रश्न होंगे, यानी जो टीचिंग एप्टीट्यूड होगा उससे कितने नंबर के प्रश्न आएँगे, इंटरमीडिएट स्तर के विषय कौन-कौन से होंगे और कितने अंक वहाँ से पूछे जाएँगे, साथ ही स्नातक स्तरीय विषय कौन-कौन से होंगे और कितने अंक के प्रश्न वहाँ से पूछे जाएँगे और कुल कितने नंबर का पेपर होगा। यह syllabus एकदम नवीनतम syllabus है और इसी के आधार पर प्रश्न पत्र का निर्माण किया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस बेहतरीन वीडियो को। सबसे पहले जानते हैं LT सामान्य यानी सहायक अध्यापक सामान्य अर्थात सामाजिक विज्ञान जिसे कहा जाता है, पहले नंबर पर यहाँ पर दिया गया है। इसमें टीचिंग एप्टीट्यूड यानी बीएड और बीपीएड स्तरीय जो शैक्षिक अभिवृद्धि होती है वहाँ से 30 नंबर के प्रश्न पूछे जाएँगे, यानी कुल मिलाकर आप साइकोलॉजी उसे कह सकते हैं। जब मनोविज्ञान है यानी टीचिंग एप्टीट्यूड है वहाँ से 30 नंबर के प्रश्न आएँगे। और यदि इंटरमीडिएट स्तर की बात करें तो इसमें इतिहास से सात प्रश्न, भूगोल से सात प्रश्न, राजनीति विज्ञान से सात प्रश्न और अर्थशास्त्र से भी सात प्रश्न पूछे जाएँगे। तो जो सहायक अध्यापक LT की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये चार विषय महत्वपूर्ण हैं इंटर स्तर पर, अर्थात NCERT बेस्ड होंगे। और यदि स्नातक स्तर की बात करें यानी ग्रेजुएशन लेवल की बात करें तो इतिहास से 11, भूगोल से भी 11, राजनीतिक विज्ञान से टेंथ और अर्थशास्त्र भी टेंथ, तो इतने प्रश्न पूछे जाएँगे स्नातक स्तर से।
और कुल प्रश्न होंगे सत्तर और कुल सत्तर मार्क्स के होंगे। तो कुल मिलाकर इंटरमीडिएट और स्नातक स्तर के यानी इन दो पार्ट से सत्तर नंबर और तीस नंबर का टीचिंग एप्टीट्यूड, तो कुल मिलाकर सौ प्रश्न पूछे जाएँगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, और ऋणात्मक मूल्यांकन पद्धति इसमें होती है, इसको आप भलीभांति जानते हैं। अब जानते हैं सहायक अध्यापक गणित से संबंधित syllabus को कि इसमें कितने प्रश्न कहाँ से पूछे जाएँगे। विषयवार संपूर्ण syllabus भी उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं यदि आप अपने विषय से संबंधित पूरे syllabus को निकालना चाहते हैं। अल्टी मैथ्स की यदि हम बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड से 30 नंबर और गणित से इंटरमीडिएट स्तर के 20 प्रश्न और भौतिक विज्ञान के 8 प्रश्न होंगे। स्नातक स्तर की बात करें तो गणित के 29 प्रश्न होंगे और फिजिक्स के होंगे 13 प्रश्न और कुल 100 नंबर का पेपर होगा। तो जो मैथ्स सहायक अध्यापक अल्टी की तैयारी कर रहे हैं उन्हें इंटरमीडिएट स्तर की मैथ्स के लिए 20 प्रश्न और भौतिक विज्ञान के 8 और इसी प्रकार से स्नातक स्तर के लिए 29 और भौतिक विज्ञान में 13 प्रश्न तैयार करने होंगे। इसका संपूर्ण syllabus साइट पर अपलोड है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के। यदि अल्टी विज्ञान की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30 प्रश्न, रसायन विज्ञान इंटरमीडिएट स्तर से 10 प्रश्न, वनस्पति विज्ञान यानी बॉटनी के इंटरमीडिएट स्तर के 9 प्रश्न और जूलॉजी यानी जीव विज्ञान आप इसे कह सकते हैं वहाँ पर, इससे 9 प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि इलेवन ट्वेल्थ बेस्ड होंगे, अर्थात कक्षा बारहवीं स्तर के होंगे यानी इंटरमीडिएट स्तर के होंगे। और यदि स्नातक स्तर की बात करें तो रसायन विज्ञान से 14 प्रश्न, वनस्पति विज्ञान से 14 प्रश्न और जंतु विज्ञान से 14 प्रश्न होंगे और कुल 100 नंबर का पेपर होगा। यानी प्रत्येक प्रश्न पत्र 100 नंबर का होगा, 30 प्लस 70 का इसमें रेशियो होगा। 30 सारे सब्जेक्ट में सेम होंगे यानी टीचिंग एप्टीट्यूड के साथ भी प्रश्न सामान्य होंगे और जबकि सब्जेक्ट वाइज जो प्रश्न होगा वह उस विषय से रिलेटेड होगा। यदि सहायक अध्यापक अल्टी यानी हिंदी की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30 प्रश्न, इंटरमीडिएट स्तर के हिंदी से संबंधित 14 प्रश्न और संस्कृत के 14 प्रश्न यानी 28 प्रश्न इंटरमीडिएट स्तर के होंगे और 42 प्रश्न आएंगे स्नातक स्तर के। कुल प्रश्नों की संख्या 100 होगी। इसी प्रकार अल्टी संस्कृत की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30, संस्कृत के आएंगे 28 प्रश्न जो इंटरमीडिएट स्तर के होंगे और 42 प्रश्न आएंगे स्नातक स्तर के। तो हिंदी और संस्कृत का syllabus लगभग सेम होगा इंटरमीडिएट और स्नातक स्तर पर यदि हम प्रश्न की बात करें, और कुल सौ अंक का प्रश्न पत्र होगा। LT उर्दू की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड तीस मार्क्स, उर्दू के अट्ठाईस मार्क्स होंगे इंटरमीडिएट स्तर के, और स्नातक स्तर का जो पाठ्यक्रम होगा उर्दू का उससे संबंधित बयालीस प्रश्न पूछे जाएँगे। कुल प्रश्न पत्रों की जो संख्या होगी प्रश्नों की वो सौ होगी। LT अंग्रेजी की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड साम, सामान्य यानी सेम रहेगा तीस, अंग्रेजी के अट्ठाईस प्रश्न आएँगे इंटरमीडिएट स्तर के होंगे जो, और इसी प्रकार से स्नातक स्तर की जो अंग्रेजी होगी उससे संबंधित बयालीस प्रश्न पूछे जाएँगे और इसमें कुल सौ प्रश्न होंगे। तो आप भाषा यहाँ पर देख सकते हैं, हिंदी, संस्कृत और इसके अतिरिक्त उर्दू और अंग्रेजी। इससे संबंधित चौदह चौदह अट्ठाईस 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 और यहाँ से लगभग सभी में बयालीस प्रश्न पूछे जाने की संभावना रहेगी। तो आपको इसी आधार पर प्रिपरेशन करनी होगी ताकि आप इसे आसानी से क्रैक कर सकें। यदि हम इसी प्रकार से LT बंगाली की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के तीस प्रश्न, इंटरमीडिएट स्तर की जो बंगाली भाषा है उससे संबंधित अट्ठाईस प्रश्न और स्नातक स्तर की जो भाषा है वहाँ से बयालीस प्रश्न। तो लैंग्वेज में 28 और 42 का रेशियो होगा, यानी सत्तर प्रश्न यहाँ से आएँगे और 30 टीचिंग एप्टीट्यूड से। LT पंजाबी की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30 प्रश्न, उसी प्रकार इंटर स्तर से 28 प्रश्न और स्नातक स्तर से 42 प्रश्न पूछे जाएँगे। कुल प्रश्नों की संख्या 100 होगी। और यदि कला यानी पेंटिंग की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30, इंटरमीडिएट स्तर के जो कला से संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे उनकी संख्या होगी 28 और स्नातक स्तर से जो पूछे जाएँगे उनकी संख्या होगी बयालीस, कुल सौ। LT शारीरिक शिक्षा यानी व्यायाम की यदि हम बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30, शारीरिक शिक्षा जो इंटरमीडिएट से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे उनकी संख्या 28 होगी और स्नातक स्तर का जो पाठ्यक्रम होगा वहाँ से बयालीस प्रश्न पूछे जाएँगे। इसी प्रकार LT संगीत की यदि हम बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के 30, इंटरमीडिएट स्तर से 28 और स्नातक स्तर से बयालीस प्रश्न होंगे, कुल प्रश्न की संख्या 100 होगी। LT होम साइंस यानी गृह विज्ञान की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के प्रश्नों की संख्या सेम रहेगी थर्टी, इंटरमीडिएट स्तर से होंगे 28 प्रश्न और गृह विज्ञान से जो स्नातक स्तर के होंगे वो बयालीस होंगे और टोटल हंड्रेड क्वेश्चन। इसी प्रकार LT कॉमर्स यानी वाणिज्य की बात करें तो टीचिंग एप्टीट्यूड के थर्टी क्वेश्चन, इंटरमीडिएट स्तर से ट्वेंटी एट और स्नातक स्तर से फोर्टी टू, टोटल हंड्रेड। तो आप देख रहे हैं कि इंटरमीडिएट स्तर से लगभग 28 प्रश्न पूछे जाने की संभावना है और स्नातक स्तर से 42 प्रश्न। तो मेन है इसमें आपको एक तो टीचिंग एप्टीट्यूड पर अच्छी कमांड आपकी होनी चाहिए, दूसरी स्नातक स्तर के विषय पर, साथ ही आपको इंटरमीडिएट स्तर का जो पाठ्यक्रम होगा उसको भी बारीकी से पढ़ने की ज़रूरत होगी। और यदि हम आगे और विस्तार से देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उपरोक्त विषयों के इंटरमीडिएट स्तर का पाठ्यक्रम राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद अर्थात N C E R T based होगा। तो आपको कक्षा छः से क्लास ट्वेल्थ तक यानी six seven eight nine tenth eleven twelfth के जो विषय हैं अपने विषय से रिलेटेड उनको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यहीं से प्रश्न बनने की संभावना बनी रहेगी। अब इसमें हम जानते हैं इसके अंतर्गत जो टीचिंग एप्टीट्यूड है वहाँ से क्या पूछा जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं B Ed, L T, D P Ed, B P Ed प्रशिक्षण शिक्षण अभिरुचि से संबंधित जो पाठ्यक्रम होगा वहाँ से क्या पूछा जाएगा इसमें देखते हैं। सबसे पहले पूछा जाएगा शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृद्धि, यानी शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृद्धि कैसे की जाए इससे संबंधित प्रश्न होंगे। सामाजिक परिपक्वता से संबंधित प्रश्न होंगे। शिक्षा के प्रति अभिवृद्धि, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहेगी। विचार संप्रेषण यानी जो कम्युनिकेशन स्किल है, अंतः वैयक्तिक संप्रेषण, ये भी आपको पूछा जाएगा। शिक्षण व्यवसाय व व्यावसायिक प्रतिबद्धता, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। शैक्षिक प्रयोग, उसकी समस्याएँ एवं नवाचार क्या क्या हो सकते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे। शिक्षक की योग्यताएँ एवं गुण, शिक्षक की क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, क्या क्या एबिलिटीज होनी चाहिए और उसके क्या मेरिट्स होने चाहिए, ये भी प्रश्न पूछे जाएँगे। शिक्षण की जो प्रकृति है उसके उद्देश्य, अभिलक्षण एवं मूलभूत आवश्यकताएँ, यहाँ से प्रश्न पूछे जाएँगे। तो इसके लिए आपको टीचिंग एप्टीट्यूड की अच्छी पुस्तकों का अध्ययन करना होगा। साथ ही अधिगमकर्ता के अभिलक्षण कौन-कौन से होने चाहिए, यानी जो लर्नर है उसके अभिलक्षण कौन-कौन से होने चाहिए, शिक्षण को प्रभावित करने वाले मुख्य फैक्टर कौन-कौन से हैं जिनसे टीचिंग प्रभावित होती है, शिक्षण की मुख्य विधियाँ कौन-कौन सी हैं जो कि आपने बीएड में भी अच्छे से पढ़ा होगा, यू टेट सी टेट की प्रिपरेशन करते वक्त भी पढ़ा होगा। शिक्षण की सहायक सामग्रियाँ कौन-कौन सी हैं जिनसे हम टीचिंग को आसान बना सकते हैं। इसके साथ ही बच्चों में वृद्धि एवं विकास, वृद्धि एवं विकास में अनुवांशिकी एवं वातावरण का प्रभाव, यानी जो बच्चों में ग्रोथ होती है, उनका डेवलपमेंट होता है, वृद्धि विकास में जो अनुवांशिकी और इन्वायरमेंट का जो इफेक्ट है वो भी आपको समझना पड़ेगा। इसके अतिरिक्त अधिगम का अर्थ क्या है, यानी जो लर्निंग है उसकी मीनिंग, उसके कंसेप्ट, इसकी प्रक्रिया क्या है तथा इसे प्रभावित करने वाले कारक, काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। साथ ही अधिगम के सिद्धांत एवं उसका प्रभाव, अधिगम के कई सिद्धांत हैं यानी सीखने के सिद्धांत जिन्हें कहते हैं लर्निंग थ्योरीज, वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। बच्चों का सीखना वो सोचना, बच्चे कैसे सीखते हैं, कैसे सोचते हैं, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन एवं अधिगम पर इसका प्रभाव, अभिप्रेरणा क्या होती है, सकारात्मक, नकारात्मक, और लर्निंग पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, ये आपको जानना पड़ेगा। इसके अलावा आपको समझना होगा व्यक्तिगत विभेद, यानी जो पर्सनल डिफरेंस बच्चों में होता है, जैसे अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, उभयमुखी, इस प्रकार के जो व्यक्तिगत होते हैं बच्चों में, मैं अपना जो पर्सनल डेवलपमेंट उनका होता है, व्यक्तिगत टेस्ट होता है, ये आपको पढ़ना पड़ेगा। व्यक्तित्व किसे कहते हैं ये आपको समझना पड़ेगा। बुद्धि, बुद्धि के प्रकार, बुद्धि से संबंधित जो सिद्धांत हैं ये आपको समझने पड़ेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है ये दोनों, व्यक्तित्व और बुद्धि। इसके अतिरिक्त विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता, जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं और वो कैसे सीखते हैं, उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। अधिगम की कठिनाइयाँ, अधिगम के पठार, लर्निंग गैप, जो लर्निंग में डिफ़िकल्टीज आती हैं, कठिनाइयाँ आती हैं, अधिगम के जो पठार हैं, लर्निंग गैप क्या है, ये आपको पढ़ना पड़ेगा। सामंजस्य, यानी बच्चा कैसे सामंजस्य कर सकता है, ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। इससे संबंधित जो भी प्रश्न बनेंगे आपको बारीकी से अध्ययन करने की बेहद ज़रूर आवश्यकता पड़ेगी। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया क्या है, यानी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसको पढ़ना पड़ेगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के संदर्भ में शिक्षण अधिगम रणनीति एवं विधियाँ, जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 है उसके संदर्भ में टीचिंग लर्निंग रणनीति क्या क्या है, उसकी मेथड्स कौन कौन से ये पढ़ने पड़ेंगे। मापन एवं मूल्यांकन का अर्थ, मापन एवं मूल्यांकन का अर्थ क्या है, प्रयोजन, मूल्यांकन पद्धतियाँ, मूल्यांकन की कौन कौन सी मुख्य पद्धतियाँ, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन जो सस्टेनेबल है मूल्यांकन इवैल्यूएशन, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा। सी टेट के अंतर्गत इससे संबंधित कई प्रश्न पूछे जाते हैं। क्रियात्मक शोध किसे कहते हैं ये आपको जानना होगा। साथ ही शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यानी R T E right to education 2009 जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत रखा गया है और कब यह अधिनियम आया, इसके अंतर्गत क्या क्या प्रक्रिया है, इसको आपको बारीकी से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न अवश्य बनेंगे। तो ये syllabus था टीचिंग एप्टीट्यूड का। साथ ही विषयवार कितने प्रश्न कहाँ से बनेंगे ये हमने इस वीडियो में विस्तार से जाना। मुझे विश्वास है यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि आप टीचिंग एप्टीट्यूड की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं आपको सुझाव दूँगा कि आप सबसे पहले अच्छी पुस्तकों का अध्ययन करें। जैसे रमन बिहारी लाल की पुस्तक काफ़ी अच्छी है, उसमें काफ़ी आसानी से समझाया गया है। इसके अतिरिक्त जो पहले यू टेट और सी टेट के पेपर हुए हैं उनको आप हल करिए, क्योंकि वहाँ से प्रश्न बनते हैं, कभी कभार प्रश्न ज्यों के त्यों आ जाते हैं, तो उन प्रश्नों को काफ़ी विस्तार से समझिए और अधिक से अधिक पुराने यू टेट सी टेट के पेपर हल करो और अच्छी पुस्तकों का अध्ययन करो। बाकी अपने विषय से संबंधित syllabus को आप उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यू के ट्रिपल एस सी की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी जो प्रिपरेशन है उसे मजबूत बनाकर इस एग्जाम को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गंगा प्रकाश वैश्विक की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्रिया और आपको भावी जीवन की शुभकामनाएं। Thank you, thank you so much.